Welcome friends, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे चैनल पे जिसका नाम है Khel Khel Me Gyan. दोस्तों, आज की वीडियो का टाइटल है फ्रेंच रेवोल्यूशन। दोस्तों, इस चैप्टर को मैंने छः पार्ट्स में डिवाइड किया है और एक एक करके मैं आपको सारे पार्ट्स के बारे में एक्सप्लेनेशन देते हुए आगे बढ़ूंगा। छः पार्ट्स की ये लिस्ट आपके सामने इस टाइम स्क्रीन पर है। तो आइए दोस्तों, अब अपने सबसे पहले पार्ट की ओर बढ़ते हैं। दोस्तों, हो सकता है कि हमारी वीडियो थोड़ी सी लंबी हो, लेकिन इतनी उम्मीद ज़रूर करता हूं कि जब आप मेरी वीडियो कम्प्लीटली देख लेंगे तो आपको पूरे चैप्टर का मतलब समझ में आ जाएगा। मैंने इस वीडियो को इस तरीके से बनाया है कि आपको इस चैप्टर की एक एक लाइन पढ़नी ना पड़े। हर पार्ट के बाद उससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी मैंने इसमें दिए हैं। दोस्तों, अब मैं आपको अपने पहले पार्ट की ओर लेकर चल रहा हूँ जिसका टाइटल है French society during late eighteen century, यानी 18वीं सदी के उत्तरार्ध में फ्रांसीसी समाज। सन 1774 में बर्बन किंगडम का किंग लुई सिक्सटीन फ्रांस की राजगद्दी पर बैठा। उस समय उसकी उम्र केवल 20 साल थी और उसका विवाह ऑस्ट्रिया की राजकुमारी मैरी एंटोएनेट से हुआ था। दोस्तों, जब उसका राज्य अभिषेक हुआ उस टाइम पे राजकोष बिल्कुल खाली था। लंबे समय तक चले युद्धों के कारण फ्रांस के फाइनेंशियल रिसोर्सेज नष्ट हो चुके थे। वर्सेलिस के विशाल महल और राज दरबार की शान शौकत बनाए रखने की फिजूल खर्ची का बोझ अलग से था। दोस्तों, किसी समय ब्रिटेन ने अमेरिका में तेरह कॉलोनीज बनाई थी और इन तेरह कॉलोनीज या फिर उपनिवेशों को अपने शत्रु ब्रिटेन से आज़ाद कराने में फ्रांस ने अमेरिका की मदद करी थी। इस युद्ध के चलते भी उसके ऊपर दस अरब लिवरे का अधिक बोझ चढ़ चुका था, जबकि उस पर पहले से ही दो अरब लिवरे का बोझ चढ़ा हुआ था। सरकार से कर्जदाता अब दस प्रतिशत ब्याज की मांग करने लगे थे। हुआ ये कि फ्रांसीसी सरकार अपने बजट का बहुत बड़ा हिस्सा दिनों दिन बढ़ते जा रहे कर्ज को चुकाने पर मजबूर थी। अपने नियमित खर्चों जैसे सेना के रखरखाव, राज दरबार, सरकारी कार्यालयों या विश्वविद्यालयों को चलाने के लिए फ्रांसीसी सरकार अपने टैक्सेस में इंक्रीमेंट कर रही थी और ये उसकी मजबूरी बन चुकी थी। दोस्तों, एटीन सेंचुरी के अंदर फ्रांस थ्री स्टेट्स में डिवाइडेड था। पहली स्टेट्स में वो लोग आते थे जो चर्च के अंदर काम करते थे। इन स्टेट्स के लोगों को क्लर्जी या फिर कुलीन वर्ग बोला जाता था। दोस्तों, सेकंड स्टेट में राजा और उसके लिए काम करने वाले लोग इसके अंदर आते थे, जैसे राजा, मंत्री और गवर्नमेंट के बड़े-बड़े लोग जो राजा के लिए काम करते थे। इस स्टेट को नोबेलिटी बोला जाता था। और तीसरी स्टेट में बड़े बिजनेसमैन, वकील, किसान, कारीगर, छोटे किसान और मजदूर व नौकर आते थे। इस तरीके से समाज तीन स्टेट्स में डिवाइडेड था।
दोस्तों, फ्रांस के अंदर तकरीबन 90 परसेंट पॉपुलेशन किसानों की थी, लेकिन ऐसे किसान बहुत ही कम थे जिनके पास अपनी ज़मीनें थी। फ्रांस की लगभग 60 प्रतिशत ज़मीन का हिस्सा नोबल्स, चर्च के लोगों और तीसरी स्टेट्स के अमीर लोगों के पास था। पहली दो स्टेट्स के लोगों जैसे कि नोबल्स और पादरी वर्ग जो कि चर्च में काम करते थे, उनको कुछ विशेष अधिकार अपने जन्म से ही प्राप्त थे। इन लोगों को ये सुविधा मिली हुई थी कि इन लोगों को टैक्स नहीं पे करना पड़ता था। यानी आप समझ ही सकते हैं कि पहली स्टेट और दूसरी स्टेट्स के लोगों को बिल्कुल भी टैक्स नहीं देना पड़ता था और पूरा टैक्स थर्ड स्टेट्स के लोग ही पे करते थे। दोस्तों, इसके अलावा इन लोगों को फ्यूडल प्रिविलेजेस भी मिले हुए थे। अब ये फ्यूडल प्रिविलेजेस क्या होते हैं? उस समय फ्रांस में फ्यूडल सिस्टम फॉलो किया जाता था। फ्यूडल सिस्टम के अंदर फर्स्ट स्टेट और सेकंड स्टेट्स के लोग अपनी ज़मीनों के बहुत बड़े हिस्से किसानों को खेती करने के लिए दे देते थे। इसके बदले में किसान उनको कर चुकाते थे। वो इसके अलावा अपने स्वामी की सेवा, स्वामी के घर एवं खेतों में काम करना, सैन्य सेवाएं देना या फिर सड़कों के निर्माण में सहयोग आदि करने के लिए मजबूर थे। इसके अलावा चर्च भी किसानों से टैक्स का एक हिस्सा, जिसे टाइथ बोला जाता था, वो वसूलता था। दोस्तों, इस तरीके के कर में किसानों को अपनी पूरी फसल के दसवें हिस्से को चर्च को देना होता था। ऊपर से तीसरे स्टेट के सारे लोगों को सरकार को टैक्स देना होता था। दोस्तों, ये टैक्सेस दो तरीके के होते थे। डायरेक्ट टैक्स, जिसको टाइल बोला जाता था, ये सीधा स्टेट को जाता था, और दूसरा होता था इनडायरेक्ट टैक्स, जो डेली यूज़ होने वाली चीज़ों के ऊपर लगता था, जैसे नमक और तंबाकू। इस तरीके से सरकार का सारा खजाना टैक्सेस के ज़रिए जनता से ही वसूला जाता था। फ्रांस की जनसंख्या सन 1715 में दो करोड़ तीस लाख थी, जो सन सत्रह सौ नवासी में बढ़कर दो करोड़ अस्सी लाख हो गई। इसका परिणाम ये हुआ कि जितना अनाज नहीं पैदा हो रहा था, उससे ज़्यादा उसकी मांग बढ़ गई, जिसकी वजह से ब्रेड की कीमत भी बढ़ गई। ज़्यादातर कामगार कारखानों में मजदूरी किया करते थे और उनकी मजदूरी मालिक तय किया करते थे, लेकिन महंगाई जैसे जैसे बढ़ी वैसे वैसे उनकी मजदूरी नहीं बढ़ी। फलस्वरूप अमीर और गरीब के बीच की खाई चौड़ी होती चली गई और स्थितियां तब और बदतर हो जाती जब सूखे या ओले के प्रकोप से उनकी फसलें गिर जाती। इससे रोज़ी रोटी का संकट पैदा हो जाता था। ऐसे संकट उस टाइम पे काफ़ी आम थे। दोस्तों, इस तरीके के क्राइसिस या संकट को सबसिस्टेंस क्राइसिस बोलते हैं। ये एक ऐसी सिचुएशन होती है जब हमारे जीने के लिए हमारी बेसिक ज़रूरत की चीज़ें भी खतरे में पड़ जाती हैं।
दोस्तों, जैसे कि हमने पिछली वीडियो में देखा कि टैक्स का बोझ किसानों और कामगारों के ऊपर बढ़ता जा रहा था। हालाँकि इसकी वजह से उन्होंने कई बार विद्रोह किया, लेकिन उनके पास कोई रिसोर्सेज नहीं थे इस विद्रोह करने के लिए। इसीलिए ये जिम्मा उठाया थर्ड स्टेट के उन लोगों ने जो लोग थोड़े से अमीर और एजुकेटेड थे। एटीन सेंचुरी के अंदर एक नया सोशल ग्रुप सामने आया, जिसे मिडिल क्लास ग्रुप कहा गया। थर्ड स्टेट में ट्रेडर्स, मर्चेंट्स के अलावा लॉयर्स और एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिशियल्स भी आते थे। ज़्यादातर एजुकेटेड थे और ये मानते थे कि सोसाइटी में किसी भी ग्रुप को अपने बर्थ से स्पेशल प्रिविलेजेस नहीं मिलने चाहिए। सोशल ऑर्डर के अंदर हर इंसान की पोजीशन उसके बर्थ से नहीं बल्कि उसकी एबिलिटी से मापी जानी चाहिए। उस समय के बड़े फिलोसफर्स जैसे जॉन लॉकी एंड जियान रोजियो ने फ्रीडम और इक्वालिटी को अपनी book two treatise of government में सामने रखा। उन्होंने इस बुक में मोनार्क सिस्टम को ख़त्म करने और डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट को लाने के लिए प्रस्ताव रखा। इसके अलावा एक फिलोसफर मॉन्टेस्क्यू ने अपनी book the spirit of laws में पावर को तीन organs, legislative, executive and judiciary में डिवाइड करने के लिए भी सजेस्ट किया। दोस्तों, इस तरीके की पावर डिवीजन आज हमारे देश में है और वर्ल्ड के ज़्यादातर देशों में भी है। इस तरीके की गवर्नमेंट पहले यूएसए में बनी, जब अमेरिका के अंदर ब्रिटेन की बनाई हुई थर्टीन कॉलोनीज़ को आज़ाद करा लिया गया। अमेरिका का ये मॉडल फ्रांस के उस समय के फिलोसफर्स को इंस्पायर्ड कर रहा था। फिलोसफर्स उस समय ये आइडियाज़ सैलून्स और कॉफ़ी हाउसेज में डिस्कस करते थे। वो लोगों को इकट्ठा करके ग्रुप में अपने आइडियाज़ को बताते थे। लोगों में गुस्सा तो था ही, और इसी टाइम लुई सिक्सटीन ने फिर से एक बार टैक्स बढ़ा दिए। एक बार फिर अपने खर्चे पूरे करने के लिए उसने मजबूरी में इन टैक्सेस को बढ़ाया और लोगों ने इस बार विद्रोह कर दिया। दोस्तों, एक बात यहाँ समझने वाली ये है कि लुई सिक्सटीन खुद अपनी मर्जी से जब चाहे टैक्स नहीं लगा सकता था और ना ही बढ़ा सकता था। इसके लिए उसे स्टेट जनरल की मीटिंग बुलानी पड़ती थी। ये एक तरह की पॉलिटिकल बॉडी थी जिसके अंदर तीनों स्टेट्स के लोग अपने अपने रिप्रेजेंटेटिव भेजते थे, लेकिन ये मीटिंग कब बुलानी है ये किंग ही डिसाइड करता था। 5 मई 1789 को लुई सिक्सटीन ने स्टेट जनरल की मीटिंग बुलाई। पहली स्टेट ने 300 और दूसरी स्टेट ने 300 रिप्रेजेंटेटिव भेजे जो आमने सामने बिठाए गए, और उसके बाद थर्ड स्टेट्स ने 600 रिप्रेजेंटेटिव्स भेजे जो उनके पीछे खड़े कर दिए गए। थर्ड स्टेट के अंदर ज़्यादातर लोग अमीर और एजुकेटेड लोग थे। किसानों, औरतों एवं कारीगरों का सभा में प्रवेश वर्जित था। फिर भी लगभग चालीस हज़ार लेटर्स के माध्यम से उनकी शिकायतों एवं उनकी डिमांड्स की सूची बनाई गई, जिसे रिप्रेजेंटेटिव अपने साथ लेकर आए थे। स्टेट जनरल के नियमों के मुताबिक हर स्टेट को एक वोट देने का अधिकार था। इस बार भी लुई सिक्सटीन इसी प्रथा का पालन कर रहा था।
लेकिन इस बार थर्ड स्टेट के रिप्रेजेंटेटिव ने ये मांग रखी कि अब की बार पूरी की पूरी सभा द्वारा मतदान कराया जाना चाहिए, यानी हर बंदा जो है वो वोट दे, जिसमें हर सदस्य को एक वोट देने का अधिकार होगा। ये एक डेमोक्रेटिक प्रिंसिपल था जो कभी फिलोसोफर रूसो ने अपनी बुक द सोशल कॉन्ट्रैक्ट में प्रस्तुत किया था। जब किंग ने इस प्रस्ताव को अस्वीकार कर दिया तो थर्ड स्टेट के रिप्रेजेंटेटिव विरोध जताते हुए मीटिंग से बाहर चले गए। इसका परिणाम ये हुआ कि 20 जून को इन रिप्रेजेंटेटिव्स ने वायसराय के इंडोर टेनिस कोर्ट में इकट्ठा होकर अपने आप को नेशनल असेंबली घोषित कर दिया और वहाँ पर यह शपथ ली कि जब तक किंग की शक्तियों को कम करने वाला कॉन्स्टिट्यूशन तैयार नहीं किया जाएगा, तब तक असेंबली भंग नहीं होगी। इस असेंबली को जनरली दो लोग लीड कर रहे थे। पहले थे मिराबियो और दूसरे थे आबे सीए। मिराबियो का जन्म नोबल परिवार में हुआ था, लेकिन वो फ्यूडल सिस्टम के अगेंस्ट थे और उन्होंने इसी के रिगार्डिंग एक मैगजीन निकाली और वॉइस राय में इकट्ठी हुई भीड़ के समक्ष जोरदार भाषण भी दिया। वहीं अगर हम बात करें दूसरे लीडर आबे सीए की, तो आबे सीए एक पादरी थे और उन्होंने एक बुक लिखकर अपना विरोध जताया। उस बुक का टाइटल था व्हाट इज़ थर्ड स्टेट. जिस वक्त असेंबली कॉन्स्टिट्यूशन को तैयार करने में बिजी थी, उस टाइम पे फ्रांस के अंदर धीरे धीरे आंदोलन बढ़ते जा रहे थे। कड़ाके की ठंड के कारण फसल मारी गई थी और रोटी की कीमतें आसमान छू रही थी। लेकिन बेकरी मालिक उस स्थिति का फ़ायदा उठाते हुए जमाखोरी में जुटे थे। बेकरी की दुकानों पर घंटों के इंतज़ार के बाद गुस्साई औरतों की भीड़ ने दुकान पर धावा बोल दिया। दूसरी तरफ किंग ने सेना को पेरिस में एंटर करने का आदेश दे दिया। गुस्साई भीड़ ने 14 जुलाई को बैस्टील किले के ऊपर धावा बोल दिया और उसे नेस्ता नाबूद कर दिया, मतलब उसे ढहा दिया। दूसरी ओर अगर बात करें तो गांव-गांव में ये अफवाह फैल गई कि ज़मीनों के मालिकों ने भाड़े पर लुटेरों के गिरोह बुला लिए हैं, जो पकी हुई फसलों को तबाह करने के लिए निकल पड़े हैं। कई गांव के अंदर इस डर के कारण बहुत सारे किसानों ने गांव में बने हुए किलों के ऊपर आक्रमण कर दिए और वहां के अन्न भंडारों को लूट लिया गया और लगान संबंधी सारे डॉक्यूमेंट्स को जलाकर राख कर दिया गया। नोबल्स भी बड़ी संख्या में अपनी ज़मीनें छोड़कर भागने लगे। कई लोगों ने तो पड़ोसी देशों में जाकर शरण ले ली। लुई सिक्सटीन को भी ये बात अब समझ में आ गई कि उसकी प्रजा ने विद्रोह कर दिया है और इस डर के कारण उसने लास्ट में नेशनल असेंबली को मान्यता दे दी और उसने ये भी मान लिया कि अब उसकी पावर्स पर कॉन्स्टिट्यूशन का अधिकार होगा, यानी अब वो जब चाहे अपनी पावर्स को इस्तेमाल नहीं कर सकेगा, बल्कि उसे अपनी पावर का यूज़ कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंगली करना होगा। इसके बाद 4 अगस्त 1789 की रात को नेशनल असेंबली ने लंबे समय से चले आ रहे फ्यूडल सिस्टम को ख़त्म करने का आदेश दिया और उसने पादरी वर्ग के लोगों को भी अपने फ्यूडल राइट्स को छोड़ देने के लिए विवश किया।
पहले जो रिलीजन के ऊपर टैक्स लगता था उसे भी ख़त्म कर दिया गया और कई सारी ज़मीनें जो चर्च के अंडर में थी उनको भी छीन लिया गया और वो सारी ज़मीनें अब सरकार के अंडर में आ गई। इस हिसाब से कम से कम 20 अरब लिवरे की संपत्ति पूरे पूरी सरकार के हाथ में आ गई। ईयर 1791 में नेशनल असेंबली ने अपना कॉन्स्टिट्यूशन तैयार कर लिया और इसका मेन ऑब्जेक्टिव था किंग की पावर्स को लिमिटेड करना। अब एक आदमी के हाथ में पावर नहीं थी, बल्कि उसे तीन पॉलिटिकल बॉडीज़ यानी कि लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी के अंदर डिवाइड कर दिया गया। इस तरीके से फ्रांस के अंदर कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की की नींव पड़ी। दोस्तों, ईयर 1791 के अंदर कॉन्स्टिट्यूशन ने कानून बनाने का सीधा सीधा अधिकार नेशनल असेंबली को सौंप दिया। नेशनल असेंबली के अंदर आने वाले लोग डायरेक्ट इलेक्शन से नहीं आते थे, बल्कि इनडायरेक्टली इलेक्टेड होकर आते थे। होता ये था कि सिटीजन्स पहले इलेक्टर्स का एक ग्रुप चुनते थे और ये इलेक्टर्स बाद में असेंबली के लिए रिप्रेजेंटेटिव्स को चुनते थे। सारे सिटीजन्स को वोट देने का अधिकार नहीं था, सिर्फ आदमियों को वोट देने का अधिकार था, वो भी उन आदमियों को जिनकी उम्र 25 साल से ज़्यादा थी और जो बहुत ज़्यादा टैक्स चुकाते थे। दोस्तों, असेंबली का मेंबर बनने के लिए लोगों को ज़्यादा टैक्स पे करने वाले लोगों की कैटेगरी में से होना ज़रूरी था, यानी वो लोग जो अपना नॉर्मल टैक्स चुकाते हैं वो लोग वोट दे नहीं सकते थे, उनको वोट देने का कोई अधिकार नहीं था। दोस्तों, अगर नेशनल असेंबली के बनाए हुए कॉन्स्टिट्यूशन की बात करें तो उसका स्टार्टिंग पेज डेक्लेरेशन से स्टार्ट होता है। उस डेक्लेरेशन में सारे सिटीजन्स के लिए अधिकार बताए गए हैं। For example, right to life, freedom of speech, freedom of opinion, equality before law. ये सारे राइट्स हर सिटीज़न को उसके जन्म से ही मिलेंगे और कोई उन्हें इससे छीन नहीं सकता। इस चीज़ की ड्यूटी स्टेट की होगी कि वो उनके नेचुरल राइट्स को जो उनके जन्म से ही मिले हैं उसको प्रोटेक्ट करे। दोस्तों, जैसे कि हम अपने पिछले दो पार्ट्स में देख चुके हैं कि फ्रांस के अंदर मोनार्कियल सिस्टम से तंग आकर लोगों ने विद्रोह का रास्ता चुना। हालाँकि ये सब होने के बाद भी एकदम से फ्रांस में सब कुछ ठीक नहीं हुआ। फ्रांस की कंडीशन आने वाले वर्षों में भी तनावपूर्ण ही रही। हालाँकि लुई सिक्सटीन ने कॉन्स्टिट्यूशन पर साइन तो कर दिए थे, लेकिन साथ साथ पुरशिया के किंग के साथ उसकी सीक्रेट नेगोशिएशंस भी चल रही थी और साथ साथ फ्रांस के साथ साथ नेबरिंग कंट्रीज जो थी वहाँ के किंग्स फ्रांस में हो रही डेवलपमेंट से परेशान थे और डरे हुए थे। इसीलिए फ्रांस के अंदर 1789 में जिस तरीके के इवेंट्स हुए उनको दबाने के लिए उन्होंने सेनाओं को भेजना चालू कर दिया। इससे पहले कि ये प्लान सक्सेसफुल हो पाता, नेशनल असेंबली ने 1792 में वोटिंग करी और इस वोटिंग के तहत उन्होंने पुरशिया और ऑस्ट्रिया के अगेंस्ट वॉर डिक्लेयर कर दिया।
जैसे ही वॉर डिक्लेयर किया गया, इस वॉर के लिए हज़ारों की संख्या में ऑल ओवर फ्रांस से वॉलंटियर्स इकट्ठे होने लगे और उन्होंने आर्मी को ज्वाइन करना चालू कर दिया। वो बेसिकली इसीलिए वॉर में हिस्सा ले रहे थे क्योंकि वो ऑल ओवर यूरोप के अंदर किंग्स एंड एरिस्टोक्रेसी वाले सिस्टम को यानी मोनार्कियल सिस्टम को ख़त्म करना चाहते थे। उस समय पेट्रियोटिज्म अपने चरम सीमा पर था और कई तरीके के पेट्रियोटिक सॉन्ग्स गाए गए, जिनमें से बहुत ही फेमस सॉन्ग मार्शेलिस गाया गया। इस फेमस सॉन्ग को रॉबर्ट डी ले इसले ने कंपोज किया था और आज ये फ्रांस के नेशनल एंथम के रूप में वहाँ पे गाया जाता है। इस तरीके की रेवोल्यूशनरी वॉर्स की वजह से फ्रांस को बहुत बड़े लेवल पे लॉसेस झेलने पड़े। इनमें से बड़ा लॉस इकोनॉमिक लेवल पर था। जब वॉर होती तो पुरुषों के युद्ध पर चले जाने के बाद घर परिवार और रोजी रोटी की जिम्मेदारी औरतों के कंधों पर आ जाती। देश की आबादी के एक बहुत बड़े हिस्से को ऐसा लगता था कि रेवोल्यूशन के सिलसिले को आगे बढ़ाने की ज़रूरत है, क्योंकि 1791 के कॉन्स्टिट्यूशन से सिर्फ अमीरों को ही पॉलिटिकल राइट्स प्राप्त हुए थे। लोग पॉलिटिकल क्लब्स में अड्डे जमा कर गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ और अपनी कार्य योजना पर बहस करते थे। इनमें से जैकोबियन क्लब सबसे सक्सेसफुल था, जिसका नाम पेरिस के old convent of Saint Jacob के नाम पर पड़ा, जो अब इस पॉलिटिकल ग्रुप का अड्डा बन गया था। इस पूरी ड्यूरेशन में महिलाएं भी सक्रिय थी और उन्होंने भी अपने अपने क्लब्स बनाना चालू कर दिए। जैकोबियन क्लब के मेंबर्स बेसिकली सोसाइटी के लेस प्रॉस्परस सेक्शन से बिलोंग करते थे, यानी कि वो इतने ज़्यादा अमीर नहीं होते थे। इसके अंदर ज़्यादातर छोटे दुकानदार, आर्टिशियंस जैसे for example shoe makers, pastry cooks, watch makers, servants and daily wage workers यानी जो दिहाड़ी मजदूर होते हैं वो सब इन क्लब्स का हिस्सा होते थे। उनके लीडर थे मैक्सिमिलान रॉबस्पियर। अपने आप को समाज में अलग दिखाने के लिए जैकोबियंस क्लब ने अपनी अलग ड्रेस डिसाइड करी, जो कि बेसिकली लॉन्ग स्ट्राइप ट्राउजर्स की होती थी। ये नोबल्स वाले लोगों से अलग होती थी। वो नोबल्स के लोगों से अलग दिखना चाहते थे। नोबल्स के लोग नी ब्रीचेस पहनते थे, जबकि ये लॉन्ग ट्राउजर्स पहनते थे। ये नोबेलिटी में आने वाले लोगों से अलग होती थी और वो अपने आप को नोबल्स लोगों से अलग दिखाने के लिए ऐसे ड्रेस पहनते थे। इसके अलावा जैकोबियंस क्लब के लोग लाल रंग की एक टोपी भी पहनते थे, जो स्वतंत्रता का प्रतीक थी। हालांकि वुमेन्स को ऐसा करने की अनुमति नहीं थी। ईयर 1792 की गर्मियों में जैकोबियंस ने फूड की बढ़ती महंगाई और उसकी शॉर्टेज की वजह से नाराज़ होकर पेरिस वासियों को लेकर एक विशाल हिंसक विद्रोह की योजना बनाई। 10 अगस्त की सुबह उन्होंने ट्यूलेरिया के पैलेस पर धावा बोल दिया।
किंग के सिक्योरिटी गार्ड्स को उन्होंने मार डाला और खुद किंग को कई घंटों तक बंदी बनाकर रखा। बाद में नेशनल असेंबली ने शाही परिवार को जेल में डालने का प्रस्ताव पारित कर दिया। अब से 21 साल से अधिक उम्र वाले सारे पुरुषों को, चाहे उनके पास प्रॉपर्टी हो या फिर उनके पास प्रॉपर्टी ना हो, उनको वोट देने का अधिकार मिल गया। अब न्यूली इलेक्टेड असेंबली को कन्वेंशन का नाम दिया गया और 21 सितंबर 1792 को इसने मोनार्कियल सिस्टम को कम्प्लीटली अबॉलिश कर दिया, यानी ख़त्म कर दिया और फ्रांस को रिपब्लिक डिक्लेयर कर दिया, यानी फ्रांस अब एक गणतंत्र बन गया। जैसे कि आप जानते हैं, रिपब्लिक एक ऐसी तरीके की गवर्नमेंट होती है जो लोगों द्वारा चुनी जाती है और लोगों द्वारा चलाई भी जाती है। ये गवर्नमेंट लोगों के लिए ही काम करती है। इसके अंदर कोई भी मोनार्कियल सिस्टम नहीं होता। इसके बाद वहाँ पर लुई सिक्सटीन को कोर्ट द्वारा देशद्रोह के आरोप में मौत की सज़ा सुना दी गई। 21 जनवरी 1793 को पैलेस डी ला कॉनकॉर्ड में उसे सबके सामने फांसी दे दी गई। जल्द ही मेरी एंटोनेट यानी उसकी वाइफ का भी यही हश्र हुआ। अब ईयर 1793 से 1794 तक के पीरियड को आतंक का युग यानी राइन ऑफ टेरर कहा जाता है। दोस्तों, जैसे कि अभी हमने पीछे देखा, जैकोबियंस क्लब का लीडर मैक्सीमिलान रोबेस्पियर था। अब गवर्नमेंट के अंदर लोगों का रिप्रेजेंटेटिव भी वही चुना गया, यानी गवर्नमेंट की पावर उसके हाथ में आ गई। रोबेस्पियर ने कंट्रोल और पनिशमेंट की पॉलिसी को अपनाया, यानी हर वो इंसान जिसमें उसे रिपब्लिक का दुश्मन दिखाई देता था, यानी गणतंत्र का दुश्मन दिखाई देता था, चाहे वो एक्स नोबल्स हो, क्लर्जी हो, दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज़ के मेंबर्स हों, उसकी अपनी खुद की पार्टी के मेंबर्स हों जो उसकी बात से एग्री नहीं कर रहे हैं, उन्हें वो पकड़कर अरेस्ट कर लेता था, उन्हें जेल में डाल देता था और उनके ऊपर देशद्रोह के मुकदमे चलवा देता था। अगर कोर्ट उन्हें गिल्टी पाता तो उनको गिलोटाइन कर दिया जाता था। दोस्तों, गिलोटाइन एक तरीके का डिवाइस होता है जिसमें दो तरीके के पोल्स होते हैं और एक ब्लेड होती है जिसमें इंसान के सर को उड़ा दिया जाता है। इस डिवाइस का नाम डॉक्टर गिलोटाइन के नाम पर पड़ा, जिन्होंने इसे इन्वेंट किया था। रोबेस्पियर की गवर्नमेंट ने कानून बनाकर मजदूरी एवं कीमतों की एक अधिकतम सीमा तय कर दी। गोश्त एवं पाव रोटी की राशनिंग कर दी गई। किसानों को अपना अनाज शहर में ले जाकर गवर्नमेंट द्वारा तय कीमतों पर बेचने के लिए मजबूर किया गया। महँगे सफ़ेद आटे के इस्तेमाल पर रोक लगा दी गई। सारे लोगों के लिए साबुत गेहूँ से बनी और बराबरी का प्रतीक माने जाने वाली समता रोटी खाना अनिवार्य कर दिया गया। बोलचाल और संबोधन में भी बराबरी का आचार व्यवहार लागू करने की कोशिश की गई। ट्रेडिशनली मॉन्सूर यानी सर और मदाम यानी मैडम के स्थान पर अब सभी फ्रांसीसी पुरुष एवं महिलाओं को सितियोइन यानी सिटीज़न एवं सितियोइन यानी सिटीजन्स नाम से संबोधित किया जाने लगा। सारे चर्चेस को बंद किया गया और उनकी बिल्डिंग्स को बैरिक्स और ऑफिसेज में कन्वर्ट कर दिया गया। मैक्सिमिलान रॉबर्सपियर ने अपनी पॉलिसीज़ को इतनी सख्ती से लागू किया कि उसके सपोर्टर्स भी त्राही त्राही करने लगे और जुलाई 1794 में कोर्ट द्वारा उसे दोषी ठहराया गया और गिरफ्तार करके अगले दिन ही उसे गिलोटाइन पर चढ़ा दिया गया। अब जैकोबियन गवर्नमेंट के गिरने के बाद मिडिल क्लास के उन लोगों के पास गवर्नमेंट की पावर आ गई जो पैसे में थोड़े बहुत ठीक थे। नया कॉन्स्टिट्यूशन इंट्रोड्यूस किया गया जिसने ऐसे लोगों के वोट देने का अधिकार को बिल्कुल ख़त्म कर दिया जिनके पास प्रॉपर्टी नहीं है। इसकी वजह से दो लेजिस्लेटिव काउंसिल्स को चुना गया जिन्होंने आगे चल के एक पाँच मेंबर्स वाली डायरेक्टरी बनाई। ये बेसिकली इसलिए किया गया ताकि गवर्नमेंट की सारी पावर जैकोबियंस के टाइम पे जैसे एक आदमी के हाथ में थी, अब ऐसा ना हो। इसका सीधा सीधा मतलब ये भी था कि फ्रांस के ऊपर अब बेसिकली डायरेक्टरी रूल कर रही थी और इसी डायरेक्टरी के डायरेक्टर्स अक्सर लेजिस्लेटिव काउंसिल से भिड़ जाते थे, इसीलिए बाद में उन्हें डिसमिस कर दिया जाता था। और इसी वजह से डायरेक्टरी की पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी की वजह से आगे चल के मिलिट्री डिक्टेटर नेपोलियन बोनापार्टे का राइज हुआ। तो दोस्तों, बेसिकली इस वीडियो में हम फ्रेंच रेवोल्यूशन के अंदर वुमेन का पार्टिसिपेशन और उनकी इम्पोर्टेंस के बारे में जानेंगे। वुमेन बेसिकली फ्रांस में होने वाले इवेंट्स के अंदर शुरू से ही एक एक्टिव पार्टिसिपेंट के तौर पर काम कर रही थी। उन्होंने फ्रेंच सोसाइटी के अंदर चेंजेस लाने के लिए बहुत कुछ किया। उन्हें ये उम्मीद थी कि उनके पार्टिसिपेशन से रेवोल्यूशनरी गवर्नमेंट को उनके जीवन सुधारने के लिए ठोस कदम उठाने के लिए इंस्पिरेशन मिलेगी। थर्ड स्टेट्स की ज़्यादातर वुमेन्स अपनी लाइफ को चलाने के लिए डेली बेसिस पे काम किया करती थी। वह अधिकतर सिलाई बुनाई किया करती थी, कपड़ों की धुलाई करती थी, बाज़ारों में फल फूल सब्जियां बेचती थी। इसके अलावा वो ऐसे घरों में भी डोमेस्टिक सर्वेंट्स के तौर पे काम करती थी जिनके घरों के मालिकों के पास अच्छे खासे पैसे थे। ज़्यादातर वुमेन्स के पास एजुकेशन और ट्रेनिंग के लिए ना तो अपॉर्चुनिटीज़ थी और ना ही उनके पास रिसोर्सेज थे। नोबल्स और थर्ड स्टेट्स के पैसे वाले लोगों की बेटियां ही कॉन्वेंट स्कूल्स में पढ़ लिख सकती थी, जिसके बाद उनकी फैमिलीज़ उनकी शादी के लिए अरेंजमेंट करवा देती थी। वर्किंग वुमेंस को अपनी फैमिलीज़ के लिए भी केयर करनी पड़ती थी, उनको देख रेख करनी पड़ती थी, उनको खाना बनाना पड़ता था, पानी लेकर आना पड़ता था, ब्रेड के लिए लाइन में लगना पड़ता था और उसके बाद अपने बच्चों को भी देखना पड़ता था। उस टाइम पे वुमेन की वेजेस भी मेंस के कंपैरेटिवली बहुत ही कम थी, यानी उन्हें बहुत ही कम पैसे मिलते थे।
इसके अलावा वुमेंस ने अपनी वॉइस को रेस करने के लिए और अपने इंटरेस्ट को डिस्कस करने के लिए अपने ही पॉलिटिकल क्लब्स और न्यूज़पेपर्स बनाने शुरू किए। उस टाइम पे फ्रांस के अलग अलग शहरों में साठ से ज़्यादा वुमेंस क्लब्स बन चुके थे। The society of revolutionary and republican women club उस टाइम पे सबसे फ़ेमस था, जिनमें से उनकी सबसे मेन डिमांड ये थी कि वुमेंस को भी मेंस जितने ही सेम पॉलिटिकल राइट्स मिलने चाहिए। हालाँकि 1791 के कॉन्स्टिट्यूशन से वुमेन काफ़ी डिसअपॉइंटेड थी, क्योंकि उसकी वजह से उनके कई सारे राइट्स मारे गए थे। उन्होंने ये डिमांड रखी कि उन्हें भी वोट देने का अधिकार मिलना चाहिए। इसके अलावा उन्हें असेंबली में इलेक्ट होने का राइट भी मिलना चाहिए और पॉलिटिक्स में आने का राइट भी मिलना चाहिए। तभी वो अपने इंटरेस्ट को नई बनने वाली गवर्नमेंट के अंदर रिप्रेजेंट कर पाएँगी, यानी वो गवर्नमेंट तक अपनी बातों को पहुँचा पाएँगी। शुरुआती कुछ सालों में रेवोल्यूशनरी गवर्नमेंट ने कई सारे लॉज इंट्रोड्यूस करे, जिसकी वजह से वुमेंस की लाइफ में कुछ सुधार आया। उन्होंने मिलकर स्टेट स्कूल्स बनाए, स्कूलिंग जो है वो सारी गर्ल्स के लिए कंपलसरी कर दी गई। गवर्नमेंट के लॉज के मुताबिक अब गर्ल्स के फादर उनकी इच्छा के बिना उनको शादी के लिए फोर्स नहीं कर सकते थे। इसके अलावा डाइवोर्स भी लीगल कर दिया गया, जो कि वुमेन और मेन दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं। वुमेन अब जॉब्स के लिए ट्रेनिंग भी ले रही थी। इसके अलावा अब वो आर्टिस्ट वगैरह भी बन सकती थी और अपने हिसाब से छोटे छोटे बिजनेसेस भी चालू कर सकती थी। पॉलिटिकल राइट्स के लिए वुमेंस का स्ट्रगल कंटिन्यू चलता रहा और राइन ऑफ टेरर के टाइम पे नई गवर्नमेंट ने कुछ ऐसे लॉज इंट्रोड्यूस करे जिससे वुमेंस के क्लब्स बंद होने लगे और उनकी पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ पर बैन होने लगा। ज़्यादातर वुमेंस को अरेस्ट कर लिया गया था और उनको फांसी पर चढ़ा दिया गया। अपने वोटिंग राइट्स और इक्वल वेजेस के लिए वुमेंस की चलाई हुई मूवमेंट्स तकरीबन 200 साल तक पूरी दुनिया के अलग अलग देशों के अंदर चलती रही। उनकी वोट के लिए की गई लड़ाई और संघर्ष इंटरनेशनल सफरेज मूवमेंट के थ्रू लेट 19 और अर्ली ट्वेंटी सेंचुरीज तक चलता रहा। वुमेंस की पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ रेवोल्यूशनरी ईयर्स के टाइम पे चलती रही और हर किसी को इंस्पायर करती रही और फाइनली 1946 में जाकर फ्रांस के अंदर वुमेंस को वोट देने का अधिकार मिल गया, जो कि एक बहुत बड़ी उपलब्धि थी। दोस्तों, ये बात उस टाइम की है जब फ्रेंच रेवोल्यूशन के समय जैकोबियंस अपने सोशल रिफॉर्म्स कर रहे थे। एक के बाद एक वो सोसाइटी के अंदर रूढ़िवादी चीज़ों को तोड़ते जा रहे थे और नए नए रिफॉर्म्स कर रहे थे सोसाइटी को चेंज करने के लिए।
उसी समय उन्होंने सबसे बड़ा रेवोल्यूशनरी सोशल रिफॉर्म किया, जो कि था स्लेवरी का अंत, यानी दास प्रथा का अंत। दोस्तों, फ्रांस ने किसी समय कैरेबियन आइलैंड्स पर अपनी कॉलोनीज बनाई हुई थी। वहाँ के बहुत सारे हिस्से उनके कब्जे में थे, जैसे मार्टिनिक, गॉडेलोप और सैन डोमिंगो। दोस्तों, कैरेबियन आइलैंड्स की ये तीनों जगह उस समय फ्रांस की टोबैको, चीनी, कॉफ़ी जैसी चीज़ों की डिमांड्स को पूरा करती थी। ये फ्रांस के इंपॉर्टेंट सप्लायर्स थे और यूरोपियन मार्केट्स की डिमांड को भी यही पूरा करते थे। लेकिन उस समय यूरोपियंस अक्सर दूर दराज के इलाकों व दूर देशों में जाना पसंद नहीं करते थे और ख़ासकर ऐसी जगह जिसके बारे में वो फैमिलियर नहीं होते थे, जिसका सीधा सीधा मतलब ये था कि कैरेबियन आइलैंड्स की उन जगहों की प्लांटेशंस पर लेबर की कमी होना। तो इस कमी को ट्रायंगुलर स्लेव ट्रेड द्वारा पूरा किया गया, जो यूरोप, अफ्रीका और अमेरिका के बीच चलता था। ये स्लेव ट्रेड सेवनटीन सेंचुरी में स्टार्ट हुआ था। फ्रेंच मर्चेंट्स फ्रांस के बड़े बंदरगाह जैसे बॉर्डियक्स और नैन्तेस से अफ्रीकन कोस्ट तक अपनी समुद्री जहाज़ को ले जाते थे। वहाँ जाकर वो लोकल व्यापारियों से स्लेव्स या फिर दास को खरीदते थे। स्लेव्स को बड़ी बुरी तरह पकड़कर और हथकड़ियाँ डालकर अटलांटिक ओशन के पार कैरेबियन आइलैंड्स तक तीन महीने की लंबी समुद्री यात्रा के लिए जहाज़ों में ठूस दिया जाता था। इसी स्लेव ट्रेड के दम पर यूरोपियन मार्केट्स में चीनी, कॉफ़ी और इंडिगो की बढ़ती डिमांड्स को पूरा किया गया। फ्रांस के बॉर्डेक्स और नैन्ते जैसे बंदरगाह इसी स्लेव ट्रेड की वजह से फले फूले और काफ़ी अमीर शहर बन गए। दोस्तों एटीन सेंचुरी तक फ्रांस में स्लेव ट्रेड को ज़्यादा क्रिटिसिज्म नहीं मिला, लेकिन नेशनल असेंबली में इसके रिगार्डिंग बहुत लंबी डिबेट्स हुई। यानी उन्होंने ये बहस करी कि अगर फ्रांस के सारे सिटीजन्स को इक्वल राइट्स मिल रहे हैं तो क्या उसे सिर्फ फ्रांस तक ही सीमित रखना ज़रूरी है, या जो फ्रेंच कॉलोनीज जो अलग अलग देशों में थी वहाँ के लोगों को भी ये राइट्स मिलने चाहिए। लेकिन इतनी बहस के बाद भी उन्होंने इस स्लेवरी की प्रैक्टिस को लेकर कोई कानून नहीं बनाया, क्योंकि उन्हें डर था कि अगर बिजनेसमैन ने विद्रोह कर दिया तो वो क्या करेंगे, क्योंकि वो स्लेव ट्रेड पर डिपेंड थे। फाइनली 1794 की कन्वेंशन बॉडी ने एक कानून निकाला जिसने फ्रांस की कॉलोनीज़ में सारे स्लेव्स को फ्री कर दिया गया। हालाँकि ये कानून कुछ समय तक ही लागू हो पाया। उसके 10 साल बाद ही जब फ्रांस में नेपोलियन आया तो उसने स्लेवरी की प्रैक्टिस को फिर से चालू कर दिया और फिर से प्लांटेशन ओनर्स को अपनी इकोनॉमिक कंडीशन सुधारने के लिए अफ्रीकन नीग्रोस को ख़रीदने और उनको स्लेव बनाने की आज़ादी मिल गई। और कई सालों के बाद जाकर 1848 में फाइनली स्लेवरी की प्रैक्टिस ख़त्म हुई।
दोस्तों, ये वीडियो फ्रेंच रेवोल्यूशन का आखिरी पार्ट है, जिसका टाइटल है the revolution and everyday life. दोस्तों, ये वीडियो हमें ये बताती है कि फ्रेंच रेवोल्यूशन की वजह से आम लोगों की लाइफस्टाइल में क्या चेंजेस आए। 1789 में होने वाले फ्रेंच रेवोल्यूशन के बाद आने वाले कुछ सालों में मेन, वुमेन एंड चिल्ड्रन की लाइफ में बहुत सारे चेंजेस आए। उस टाइम की रेवोल्यूशनरी गवर्नमेंट ने कई ऐसे लॉज पास करे जिससे उन्होंने लिबर्टी और इक्वालिटी को लोगों की एवरीडे लाइफ में उतारने की कोशिश करी। एक इंपॉर्टेंट लॉ उस समय बनाया गया जब बेस्टाइल के किले को ढहा दिया गया था, यानी 1789 में जब बेस्टाइल का किला ढहा दिया गया उस समय एक लॉ बनाया गया एबॉलिशन ऑफ सेंसरशिप का, यानी अब सेंसरशिप को एक तरीके से बिल्कुल ख़त्म कर दिया गया। दोस्तों, इस लॉ को समझने के लिए हमें फ्रेंच रेवोल्यूशन से पहले के सालों में जाना पड़ेगा, जिस समय लुई 16 और फ्रांस के अंदर किंग रूल था। उस समय होता यह था कि जितना भी रिटन मटेरियल छपता था और जितनी भी कल्चरल एक्टिविटीज़ होती थी, फॉर एग्जाम्पल जब बुक्स छपती थी, न्यूज़पेपर्स छपते थे या फिर लोग प्लेस परफॉर्म करते थे, तो ये सारी चीज़ें तभी हो पाती थी जब किंग के सेंसर्स उनको अप्रूव करे। यानी अगर इन सब चीज़ों में किंग को अपने अगेंस्ट या फिर अपनी डायनेस्टी के अगेंस्ट कुछ भी कोई चीज़ दिखेगी तो वो उनको छपने या फिर परफॉर्म होने नहीं देता था। लेकिन अब इस लॉ के मुताबिक ये सारी चीज़ें हट चुकी थी। लेकिन जब फ्रेंच रेवोल्यूशन हुआ और लोगों के राइट्स को दोबारा से डिफाइन किया गया, तब लोगों को फ्रीडम ऑफ स्पीच और फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन एक नेचुरल राइट के तौर पर दिया गया। यानी अब newspapers, pamphlet, books, printed pictures France के अंदर बहुत ज़्यादा मात्रा में छपने लगे और वो पूरे फ्रांस में बहुत बड़े लेवल पर फैलने भी लगे। इसका सीधा-सीधा मतलब ये था कि अब किंग या फिर गवर्नमेंट लोगों के इस राइट को डिनाई नहीं कर सकती। लोग कुछ भी प्रिंट कर सकते हैं, कुछ भी परफॉर्म कर सकते हैं। जिसका सीधा-सीधा असर ये हुआ कि उन सालों में फ्रांस की मार्केट में न्यूज़पेपर, पैम्फलेट, बुक्स और प्रिंटेड पिक्चर्स की जैसे मानो बाढ़ सी आ गई और ये पूरे फ्रांस में धीरे-धीरे करके बहुत तेज़ी से फैलने लगे। इन सारे प्रिंटेड मटेरियल्स में बेसिकली फ्रेंच रेवोल्यूशन के टाइम पर जो इवेंट्स हुए और जो चेंजेस हुए उन सब चीज़ों के बारे में छपा था। इसके अलावा फ्रीडम ऑफ प्रेस के राइट के मुताबिक प्रेस को ये राइट भी मिला कि वो फ्रेंच रेवोल्यूशन के इवेंट्स और उन इवेंट्स के अपोजिंग व्यूज़ को भी एक्सप्रेस कर सकते हैं।
प्रिंट मीडिया की वजह से लोगों ने अपने अपने व्यूज़ को दूसरे लोगों तक पहुंचाने की कोशिश भी करी और उन्हें कन्विंस करने की कोशिश करी। इसके अलावा उस समय फ्रांस में बहुत बड़ी संख्या में प्लेज होने लगे, सॉन्ग्स गाए जाने लगे और फेस्टिव प्रोसेशंस का अरेंजमेंट किया जाने लगा, जिसका रिज़ल्ट ये हुआ कि हज़ारों की संख्या में लोग इन प्लेज और सॉन्ग्स को देखने के लिए जाते थे। ये बेसिकली इसीलिए किया जाता था ताकि लोगों के अंदर उस समय के पॉलिटिकल फिलोसफर्स की थिंकिंग को समझाया जा सके, यानी जस्टिस और लिबर्टी का असली मतलब क्या है वो लोगों को इन प्लेज और सॉन्ग्स के ज़रिए समझाया जाता था। और मार्केट में छप रहे प्रिंटेड मटेरियल या फिर बुक्स को सिर्फ थोड़े बहुत एजुकेटेड लोग ही पढ़ सकते थे। दोस्तों, अब मैं बात करने जा रहा हूँ ईयर 1804 की। ये ईयर फ्रांस के इतिहास में बहुत बड़ा बदलाव लेकर आया। ये समय था नेपोलियन बोनापार्टे का। नेपोलियन बोनापार्टे ने 1804 में अपने आप को फ्रांस का एम्पीरियर घोषित कर दिया। उसने फ्रांस को जीतने के बाद फ्रांस के साथ-साथ अदर नेबरिंग यूरोपियन कंट्रीज़ के ऊपर भी हमला बोलना चालू कर दिया और अपनी विजय यात्रा शुरू करी। सबसे पहले उसने यूरोपियन कंट्रीज़ के अंदर पहले से एस्टेब्लिश डायनेस्टीज़ को उखाड़ कर फेंक दिया और अपने किंगडम्स को इस्टेब्लिश किया, यानी अपने किंगडम्स बनाए और हर जगह अपने अपने फैमिली मेम्बर्स को उसने राजगद्दी पर बिठाना शुरू कर दिया। दोस्तों, शुरुआत में तो नेपोलियन को यूरोप के अंदर स्वतंत्रता दिलवाने वाला एक मसीहा समझा जाता था, यानी लोगों को उम्मीद थी कि ये हमें मुक्ति दिलाएगा। लेकिन जल्दी ही उसकी आर्मीज़ को लोग हमलावर मानने लगे और एंड में 1815 के अंदर वाटरलू में उसकी हार हुई। नेपोलियन ने अपने टाइम पर एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम में बहुत सारे चेंजेस करे और इन चेंजेस का पॉजिटिव इम्पैक्ट भी सामने आया। जैसे फॉर एग्जांपल उसने प्राइवेट प्रॉपर्टी के राइट को सिक्योर कर दिया, यानी जो उस प्रॉपर्टी का मालिक है वो प्रॉपर्टी उसी की ही रहेगी। इसके अलावा नेपोलियन ने चीज़ों के वेट्स को मापने के लिए और उनकी मेजरमेंट लेने के लिए एक यूनिफॉर्म सिस्टम इस्टेब्लिश किया, यानी हर चीज़ को तोलने के लिए स्टैंडर्डाइज्ड वेट्स रखे गए और मेजरमेंट करने के लिए स्टैंडर्डाइज्ड डेसिमल सिस्टम तैयार किया गया, जो कि आगे चलकर काफ़ी इफेक्टिव साबित हुआ। यूरोप के बाकी पार्ट्स में लिबर्टी और मॉडर्न लॉज को फैलाने वाले उसके रेवोल्यूशनरी आइडियाज़ का इम्पैक्ट उसके मरने के काफ़ी समय बाद सामने आया। तो दोस्तों, यहाँ पर इस चैप्टर का फाइनल एक्सप्लेनेशन भी ख़त्म होता है। उम्मीद है आपको ये चैप्टर के सारे पार्ट समझ में आ गए होंगे। आपसे मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए Khel Khel Me Gyan. Okay, thank you.